News 18 Network को यह exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपने punishing schedule से हमारे लिए समय निकाला, इस interview को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे, कुछ big picture questions पूछेंगे शुरुआत में, हमारे सांग, हमारे दो colleagues जुड़े हुए हैं, एक महराश्चा के anchor हैं, दूसरे हमारे करनाट काखे editor हैं, यह दो states अहम हैं इस चुनाव में, तो हमने सोजा कि थोड़े सवाल भूभी आपसे करेंगे, शुरू करते हैं, पहला सवाल सब्सक्राइब आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार, और मुझे अच्छा लगा, कि आपने अपने साथ करनाट गाव और महराश्चा को भी जोर दिया है, तो एक वकार से आपने मेरी मदद की है, वरना तीनों को अलग-अलग इंटरू देता, तो शायद मु सब कुछ बदल जाएगा, अभी कुछ नहीं कह सकते, मोदी जी आएंगे तो हो सकता है स्वीप हो जाए, हो सकता है सीप निकल जाए, तो क्या दो हजार चौविस के इस चुनाव को हम नरेंद्र मोदी पर एक रेफरेंडम की तरह देख सकते हैं, जन्मत संग्रह की तरह दे आगे लोकों का होता है, किस समय किस प्रकार से अनालिसिस करना, लेकिन मैं इतना कहूंगा, कि मैं कोई चुनाव के समय काम करने वाली सरकार नहीं चड़ाता हूँ, आप मेरा दस साव का रेकॉर्ड देखेंगे, तो एवरेज, फ्राइडे, सेट्रेडे, संडे, मैं इतनके किसने किसी कौने में गया हूँ, जंता के बीच में रहा हूँ, और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है, और चुनाव में मैं मांता हूँ कि लोक्तव तुनतर का उतसभ ऐसा है, कि सबी राजनेतिक द्र्डों का कर्त भ्यायें, जिअदा से ज़दा लोकों के भी जाएं, जाकर के एक प्रकार से प्रोशिक्ष्यों का काम होना चाहिए, संवाध होना चाहिए, विचार विवर्स होना चाहिए, तो मैं एक राजनितिक शेत्र के कारकर्ता के जाते हैं, चुनाओ या न हो, मैं इसे अपना कर्तव जो मानता हूँ, और इसने में जाता जहां तक यह दो फेस का सवाल है मैंने ऐसा जर्शाबर्थन बहुत कम चुनाओं में देखा है जो मैं इस बार देख रहा हूँ एक प्रकार से चुनाओं जनता जनारदन लट रही है सुशासन के लिए लट रही है अपने सपनों को साकार करने के लिए लट रही है ऐसा मुझे लगता है साग्ड मैं तो साग्ड एक निमित हूँ इस बार मेरा ज़रा ज़्यादा उत्सा है लोगों के बीज जाने जाने कह पहरे कितो न Nahes मैं ज़्यादा जाना भी चाहता हूँ इसलिए कि जो जन्ता जनार्दन इतने उमंग और उच्छा के साथ इतनी बड़ी जिम्यदबारी उठा ली हो तो वो जन्ता जनार्दन को जाकर करके उनको प्रणाम करना नमन करना उनको आशिरवाद लेना यह मुझे अपना करता भी लगता है और मैं देखता था जो फरस्ट राउन हुआ तो मैंने किसी दोस्तों को कहा था कि पहले राउन में यह हमारे खिलाब जो लोग मोर्चा लगा रहे हैं बैट्रे की कोर्सिज कर रहे हैं पहले राउन में वो पस्त हो गए और कल मैंने देखा दूसरे राउन में यह द्वस्त हो चुके यह यहने पहले लोगों ने पस्त कर दिया अब द्वस्त कर दिया मोरी जी जब कैंपेंग की आपने शुरुवाद की थी तो बड़े हाई नोट पे यह कैंपेंग की शुरुवाद हुई थी आपने कहा आपने अपने सरकार के पूरे काम का परिचे दिया आपने development agenda को लेकर आगे बढ़े economy पर आपने जो है बहुत प्रकाश डाला और इसके उपर बहुत काम हुआ भी है अभी इधर इधर एक दो चरल के बाद आते आते आपने जो है राजस्थान में एक rally में एक Congress के manifesto पर एक direct attack किया आपने ये तक कहा कि इनका एक scheme है जिससे कि ये well distribute करना चाहते है ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है किसके पास कितना पैसा है किसके पास कितना सोना है और उसको वो मुसल्मानों में और घुस्पैठियों में बाट देना चाहते है क्या ये threat इतना real है क्या आपको ऐसा दिखता है मुझे रखता है शायद आपकी टीम ने मेरा पुरा campaign को track नहीं किया है ये शायद विकास की बहुत सी बाते हैं से एक जिसको शायद टी आरपी के हिसाब से बैठता नहीं होगा लेकिन आप में देखा होगा कि मेरा पुरा election campaign दो चीजों पर केंदरित है एक हमने समाज कल्यान को लिए लोग कल्यान के लिए क्या काम किये और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में ये सरकार में वो ये हैं कि last mile delivery ये हमारी विशेस्ता है नीतिया तो सरक कोई सरकारे बनाती है कोई सरकार बुरा करने लिए तो आती नहीं है अच्छा करना चाहती है ये कुछ लोगों अच्छा करना आता है कुछ लोग अच्छा होने का इंतिजार करते है मैं ऐसा हूं को मینत करके जो अच्छा हो करू मेरा हमेशा ऐसा रहा है अब देखिए मैं चुनाव में लगातार बोल रहा हूं कि हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाएं मैं इतना लोगों को कहता हूं कि आप इस चुनाव पेतार में जाएं तो मेरी मदद करें कि जुसके घर बनाना भी छूट गया हूँ अब इतने निटलेंगे उनकी सुची में भेजो ताकि जैसे ही मेरा तीसरा टम शुरू होंगा मैं इस खाम को आगे बनाना चाहता हूँ तीन करोड घर और मैं बनाना चाहता हूँ अब आईश्वान भारत योजना दुनिया के सबसे बड़ी हैं हेल्थ इंशॉरंस एड हेल्थ एशॉरंस की स्कीम है यह पच्छपन करोड लोगों को इलाज का भरोसा कि भै याब आपको मोदी हैं मोदी की सरकार हैं पांच लाग रुपर तक का खर्चों का संभाल लेंगे इस बार हमने मैनिफेस्ट में कहा है कि किसी भी बर्ग का किसी भी समाज का किसी भी बैग्राउंड का व्यक्ति कौन हो जिस भी परिवार में सत्तर से उपर के आई कि जो भी व्यक्ति होंगे पुरुस्त्री सब उन सब को हम ये पांच लाग रुपय तक मुप के लाज की सुविदा देंगे इस पर हमने मैनिफेस्ट में ये भी कहा है कि जो आशा वरकर हैं आंगनवाडी वरकर हैं उनको हम इसका बेनिफेट देंगे ट्रांसजेंडर जितने भी हैं किसी भी आई कि क्यों नखो हम उनको बेनिफेट देंगे तो ये बात हम लोगों को बताते हैं अब आप देखी जी हमारे देश में बैंकों कर आश्टेकान हुआ जो मिलकर जब तक अने के खेल चल रहे हैं पहले कर चुके हैं सारी बैंके प्राइवेट थे लूट लिया रातो रात गरीबों के नाम पर लूटा रहा है लेकिन हमारे देश की बैंक के खस्ता हाल हो गई आधे से अधिक आबादी ऐसी थी कि गरीबों के नाम बैंक तो लिया निक बैंक खाता नहीं किया ये मोदी ने आकर के बावन करोड बैंक के खाते खोले और उसका सबसे बड़ा मैंने फाइदा उटाया खाते खोल करके आँकड़ा नहीं किया मैंने जंधन आधार और मुबाईल इस ट्रिनिटी को लेकर के डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर 36 लाग करोड रुपिये आँकड़ा बहुत बड़ा होता है थी 36 लाग करोड रुपिये डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर लोगों के खाते में गए अगर मैंने बहुत खाते ना खुले होते तो इनका बड़ा फाइनांसल इंक्रूजिन इस दुनिया में पुरी दुनिया में एक साल में जितने अकाउंट खुलते होंगे उससे ज्यादा का हुमारे देश में हुआ है जल जीवन मेशन हमारे देश में जी 3-4 परसंद गरों में भी घर में नल से जलाता था वो भी जाता था अर्बन लोकालिटी में आज 14 करोड ग्रामेर परिवारों को नल से जल पहुचा है अब यह सारे का हमें 25 करोड लोक गरीबी से बार ऐसे ही नहीं आए जी हमने उनको इतना ससक्त बनाए और मेरी स्ट्राटेजी यही है कि हम गरीब को इतनी ताकत दें इतनी ताकत दें कि गरीब खुद गरीबी को परास्त करें और जब गरीब अपने महनत से गरीबी को परास्त करता है उसके बाद उसको गरीबी में वापिस नहीं जाना यह संकर्प बन जाता है और वो देश की शक्ती बन जाता है आज हमें फाइता है 25 क्रोन लोग गरीबी से बाहर आए बहुत बड़ा एचिमेंट है जी दुनिया इसकी तारीब कर रही है जी और यह एक मोडेल बनेगा यह जो डेवलप्पिंग कंट्री जे हम के लिए मोडेल बनेगा जी अब देखिए 2014 के पहले क्या हो था 2014 के पहले आपके सारे मीडिया वले निकाल दीजिए फ्रेजाइल फाइव फ्रेजाइल फाइव यही एडलाइन होता था आज जी हम बाइबरनेट एकॉनोमी बन गए है आए मैफ ने दुनिया के 150 देशों का समू जिसमें चाइना भी है हिंदुस्तान भी है जिसको हम कहें कि एक डेवलोपिंग कंट्रीज है या जो इमर्जिंग एकॉनोमी वाले देश है आईसो का एक सभू का उनको क्लाजिपाइ करके उन्हों उसका एनालिजिस किया बड़ा इंट्रेस्टिंग है एने एक पाकार से यह इंडिया का पीर गुरू हम कह सकते हैं अब देखें क्या नालिजिस हैं 1998 इंडिया पर कैपिटा जीडिपी इस पीर गुरूप से 30 प्रतीशत के आसपास थी जाने पूरा देशों का इसे उसमें अटल जी की सरकार थी 98 से 2004 अटल जी के अपने कारखल में यह 30 प्रसंट को 35 प्रसंट ले गए अच्छा अच्छा प्रोग्रेस है लेकिन दुरभागे देखें जी 2004 में यह सब खिचरी कंपनी आ गई और यह खिचरी कंपनी ने अटल जी की महानत जोदिश पर पानी फेर दिया 35 प्रसंट को 30 पर ले आ गए और लोग यानि इन सारी कंट्रीज ने बारत से जादा अच्छा परफॉर्म किया और हमने बुरा किया यूपीए की सरकार में भारत डेवलपनी वर्ड की अपेशा और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो भी हमसे आगे निकल गए लेकिन 2014 में हमाए सरकार बनने के बाद 2019 तक मैं आपको खुशी होगी है हम 30 परसे 37 पर पहुंचा दिया और 24 तक मैं जब पहुंचा हूँ यह मामला 42 परसंट पहुंच गया है याने 30 छोड़ा था हम 42 ले और यह हाइस ट्रेज याने हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपेक्षा बहुत तेजी से बड़ी है अगर आप 10 साल के कालखंड ने हैं इन्फिलेशन को भी ले जो महँगाई खितनी चर्चा करते हैं तो यह 10 साल सबसे कम सबसे कम इन्फिलेशन वाला कालखंड रहा है यह मैं इतना सारा जो कहता हूँ और हकिकत के अधार पर कहता हूँ कठोर परिशन करने के बाद एक्षिव किया है जी पूरी सरकार को मोबिलेज किया है और लक्ष को पार करने के लिए जी जान से जुड़ गए है उसके बावजुद भी मोदी क्या कहता है बोदी तो कहता है यह तो ट्रेलर है मुझे तो और आगे जाना है और नहीं नहीं आकांग शाहिए और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूँ देश को लेकर के और कॉंग्रेस ना जहां तक मैनिफेस्ट हो है कोई मुझे बताए क्या चुनाव के अंदर पुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टो यह कोई शोपिस के लिए होते हैं क्या सच मुझ में ते मिडिया का काम है कि हर एक पुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों की बारी की से जाच परताल कहें मैं इंतिजार कर रहा था कि मिडिया करें, पहले दिन मैंने एक कोमेंट तो कर दिया था, मैं को आज करनी रहा, कि भी मुझे ही मैनिफेस्टो देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी छाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएगे तिक पता नहीं अब उनकी व्यस्तरता कोछ और है मैनी फरस्टों मैं उनकी तरब से जो परोशा गया है उतनों गुड़ी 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 उशालते रहे फिर मुझे लगता भी तो इकोसिस्तिम का अब रा मिली को खर लगता है अम मुझे सच्चाई लेकर जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफिस्टों में जो बुराइया है उसको कोई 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 कि निस्पक तरिके से आता है तो अच्छा है आफिरकर मुझे मजबूरन ये सच्चाईया लेकर क्या आदे पड़ी अब देखे साब और उनके एक महासाई ने अमेरिका में इंटर्वी दे दिया तो इनेरिटन्स टैक्स की बात ले आए तो मैं और वेल रिडिव इस्टिविशन की बात करते हैं और उनके आज तक का इतिहां से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मे बारे इस साब मेरी रिस्पोंसिबिलिटी है कि मैं देश वास्यों को बताऊं कि भी ये इस दिशा में ले जा रहे है अब आप देजिए जाना ने देना जनता जनाना का हरता है लेकिन मेरा दाइत वा बनता है कि तर्थे वो आधार पर तर्थे आधार पर उनकी हकिकोत आधार पर मुझे बताना चाहिए वो मैं बता रहा हूँ सैम पिटराजी ने जो है इन्हेरिटेंस टैक्स की बात की जो हम लोगों की जमापूंजी है जब हम अपने लोग पूरा बचाते हैं अपने फैमली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जेनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और ये टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को कभी नहीं लागू करेगी भारती जन्रता पार्टी क्या करेगी हमारे मैनिफेस्टों में साब हमने लिख करके लाएव है अब उन्हों है कहीं स्वगूपा छोड़ दिया तो मैं भी जन्रा लेके गूंगा ये सवान आपके मुन में कैसे आ जाता है भारती जन्रता पार्टी की विशारतारा साब है जी हम अपने विशारतारा के आधार पर कारकमों को लेकर के मेरिफेस्टर को लेकर के देश के सामने जाते हैं कुरपा करके ऐसे महासारों के विचारों को हम पर बंद हो ये भाई जी राहूल गांधी ने एक बात और कही है वो कहते हैं कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे इसी से जड़ा सवाल है इसलिए मैं पूछना चाहरा हूँ एक national x-ray कराएंगे बात सिर्फ caste census की नहीं है जो कि वो करते आये हैं उस पर भी आपका मत जानना चाहूंगा बंगर बात वो कहते हैं इससे आगे है बात caste की नहीं बात justice की है और वो कहते हैं कि हम जो है एक social economic survey लाएंगे एक institutional survey लाएंगे और उसमें देखेंगे कि किस के पास किस जाती और किस वर्क के पास क्या है कितना धन है कितनी institutions में भागिदारी है और उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे इसको आप कैसे दिखते हैं सबसे पहले तो इस देश में जो लोग अपने अपनों राजनिती के expert मानते हैं जो लोग बेश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं सबसे पहले उनका दाइक्व हैं कि वो ऐसे लोगों को पूछे कि जिस परिस्थित्यों का वर्णा आप कर रहे हो अगर ये सही है तो सपता साथ पैसर साल तो आपने राज किया भई ये मुसिबत के जन्म दाता है आप हो और आपने अब तक कि ये बरबादी लाएग क्यों है पहले उनका जवाब मांगो भई अगर किसी अनाच के डिब्बे में किसी महिला ने अपने गहने चपा के रखे हैं उसको भी एक्सरे किया जाएगा उनके गहने ले लिए जाएंगे जमिनों का हिसाब किताब किया जाएगा और फिर उसको रिडिस्टिप्स करेंगे यह दुनिया में एक माववादी विचार ने सब किया हुआ है दुनिया बरबाद हो चुकी है यह पूरी तरह अर्बन नकसल उस सोच का सीधा सीधा प्रगड़ी करणा है और इसलिए मैनिफेस्टों आने के दस दिन तेक बाद भी यह जो जमात आएज दिन लिख्था पट करती है ना उचूप रही है उनके उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है तम मिलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है कि देश को जगाना कि देखिए आपको लूट रहे हैं और दूसरे पार्ट है डॉक्टर मनमौन सिंग्जी वगर उनने हाल बार कहा है कि जो भी संपत दियोंगी इस पर पहला अधिकार किसका होगा तो हिसाब किदा दो साब है वो क्या करना चाहते है आपने ये सवाल भी उठाया है 2006 का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है जिसमें मनमौन सिंग्जी न देकर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे और 2004-2014 के बीच में उन्होंने चार-पांच वर ऐसा करने की कोशिश की भी है अरे भाई ये तो बड़ा इंटरेस्टिन सवाल आपने पूचा है तेरा मेरा जवाब लंबा हो जाएगा देश के लिए मुझे बताना आप कॉंग्रेस का इतियार देश के जिए नब्बे के दसक से ये मांग उठी है देश में समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया उसका वीरोत किया उसको दबाने की कोशिज किया यनए नब्बे के पहले कम का दसक है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्स OBC के विचार के प्रक्ष में आने लगे अब उनके छे भारोसे कोगी वो नकारते रहें, रिजेक करते रहें दबाते रहें दबे के दसक में उनको लगा लभी अब इसको जरा उनकी वोट बेंक की राजनिति के अनुसार उसको टन दिया जाए उन्होंने पहला पाप के क्या 90's के दसक में करना टका में उन्होंने धर्म के आधार पर आपको याद होगा करना टका में उन्होंने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को OBC गोशित कर दिया यानि देश के OBC को नकारना उस विचार को दबाना उस विचार को डिजेक्ट करना लेकिन राजनीती खाकर मुसल्मानों को OBC गोसित कर देना है केंद्र से कॉंग्रिस गई 2004 तक ये प्लान ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ 2004 में वो फिराए तो आते ही आंद्र में मुसलिम को OBC कोटा इदेना ताय कर दिया मामला कोट में जाके उलज गया अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षन में मिला हुआ है भारत के संसद ने दिया है समीधान के मुनगुत भावना के प्रकाश में दिया हुआ 27 परसंट सेद लगाने की उन्होंने तहरी करती दाका डालने की कोशिश की है 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसेल की मिटिंग भी जी है NDC की मन मोन जीन की ने बयान पर भहत बड़ा हंगाम हो गया दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही 2009 के गोशना पत्र में फिर से इसका जिक्र किया 2011 में केमिनेट नोट है इसका 2011 के केमिनेट नोट में वो भी सीके 27% हिस्सा दाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना उन्होंने तै किया जी 2012 UP चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाइक ओड ने इसको रिजेक कर दिया रद कर दिया कानूनी जज्जमेट आ गया SC में गया शुपिंग ओड में गया वहां भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला 2014 के गोशापतर में भी दर्व के आधारपर आर्षण की बात कही है जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना तब तो कोई RSS वाले BGP वाले संविधान जबा में नहीं थे बाबा साब आम्रेकर जैसे लोग बैटे थे पंडिक दरू जैसे बैटे थे साथा अवलेपर बैटे थे देश के कही महपुर्ष बैटे थे उन सबने लंबे चिंतन के बाद पाई किया था कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता 2024 के चुनाव में आप देख रहे हैं उनका मेनिफेस्टो और मैंने का इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है मुस्लिम लिगी नीतिया उन्होंने अपनार शूर किया अब ये जो उन्होंने सित्या बनाई है मुझे बताईए कि देश के लोगों को ये जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहे हैं जिस प्रकार से लोग बापा साब आमबेड कर को अप्मानित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं जो कलम के धनी हैं जो निस्पक्ष हैं, उनका इदाईत्व बनता हैं कि ऐसे थमाइद देश को वो एजुकेट करें सही चीजे बताएं Congress का कहना है कि उन्होंने ऐसा स्पेसिफिकली नहीं बोला है जो कि उन्होंने मैनिफेस्टों में बोला है उन्होंने लिखाया कि इनकरेज और एसिस्ट करेंगे स्टूदेंट्स को बिलॉंगिंग तो दे माइनॉरिटीज उन्होंने ये काया कि विल इन्शोर माइनॉरिटीज रिसीव देर फेर शेर अफ ऑपर्चुनिटीज ये बोला है तो इसको आप कैसे पढ़ते हैं मितले इनके मैनिफेस्टों को मुझे पकर नहीं जरूते हैं मैंने 1990 से आपको हिसाब दिया जिए जिए 1990 का हिसाब देखोगे उसके बाद आप क्या करोगे मुझे अब उसे उसमें एनालिसिस करेंगे ज़रूते हैं पड़ती हैं आपको 1990 से लेकर के डॉक्टर मनमोन सिंग जी के 2009 के बयांतर कर सारी चीजों को एक टेबल पर लेकर के देखोगे तो आप बिल्कुल इस वह से क्या निकालोगे भाई मैं नहीं निकाल रहा हरे को यहीं निकालना पड़ेगा यहां मतलब की यह करके यहां जाएंगे वह और यह जो भागीदारी की बात करते हैं इसको आप कैसे दिखते हैं अब मुझे बताइए जो 2014 में हम आए हमने ऐसी को नीती बनाई है क्या जो जिसके कारण किसी को रुखावट हो जाए तो यह उनके पाप है उनके पापों को देश भुगत रहा है अगर उन्होंने सच्चे अर्थ में सेकुलरिजम किया होता सच्चे अर्थ में सामाजिक नाई किया होता वोट बेंक की राजनिती न की होती तो यह उनको आज इस प्रकार से जूठे कागेजों को ले करके घुमना नहीं पड़ता मुझे विश्वास है कि दस साल समय जो कर रहा हूं सिती एसी आएगी कि जितनी बाते हैं उनका जवाब हमी देंगे करकर के देंगे हर एक को योग गिनाय देंगे हमें तीन बार राश्च्पति बनाने का मौकाँ आया हूं मुझे मौकां पिला पहले तो किसको बनाया दलित को बनाया दूसरा मुकामिला तो किसको बनाया आजिवासि महला को बनाया तो ये हमारे आचरम से पता चलता है कि हमारी सोच क्या है मोधी जी आपने एक बात और कही है और इसको मैं एक लंबे सवाल से भी जोड़ना चाहता हूँ आपने कहा है कि अगर इनका गटबंधन जो है सरकार बनाएगा तो ये PM बाय रोटेशन होगा ये डिसाइड लेक कर पा रहे है कि किसको PM बनाएगे तो एक-एक साल के लिए सब लोग PM बनेंगे सवाल मेरा थोड़ा बड़ा है सवाल ये है कि क्या आपको लगता है कि जिस स्टेज में इंडिया का जो डिवेलप्मेंट स्टेज है उसमें कोईलेशन गवर्मेंट काम करेगी या एक स्टेबल गवर्मेंट ज्यादा एफेक्टिव होगा दो अलग-अलग सवाल है जी है देखिए आप ओंग्रेश का करेक्टर देखिए उनके हाँ राजस्तान में पार्टी के अंदर आंतरिक संगर्थ था तो उन्हों फर्मुला बनाई डाई डाई साल मुख्यमंत्री की डाई साल एक मुख्यमंत्री रहेंगे डाई साल दूसरे मुखे ये वरास्ता में फर्मुला बनाई ती नोन फर्मुला है 36 गर्ण में ऐसे उनकी पार्टी के बीतर जगड़ा हुआ तो वहां भी उन्होंने फॉर्मिला बनाई कि ढ़ाई साल एक, ढ़ाई साल दूसरा और उन्होंने मामला समाव करके गाड़ी चलाई और ये भी सचाहिए है कि ढ़ाई साल के बाद वो मुकर गए याने खुद की पार्टी के साथ दोका किया खुद की पार्टी के अंदर उन्होंने दोका करने के उनकी प्रवुती इसका मतलब ऐसी फॉर्मिला कॉंग्रेस के दिमाग में होना ये प्रूवन है उसमें और मैंने अभी कहीं मीडिया में पढ़ा उनके कोई छोटी से मीटिंग मुझी थी मीडिया में पढ़ा मैंने और उसमें ये कहा गभी आप आज के स्तिज्यम मोदी बार बार पूछ रहे गभी कितना बड़ा देश किसको सुपरत करे अपको नाम तो होना चीए ना कितना बड़ा आप किसी कब नाम दीजिए कोई तो नाम देना पड़ेगा ना अरे क्रिकेट की टीम होती ही वो भी कैप्टन बताती है आप बताने ही रहो कितना बड़ा देश देख इसको अब कब जांकर भीर होने कोई ऐसे फॉर्मिला बनाई है कि भाई बन यर बन पीम फॉर्मिला अब एक पीम एक साल रहेगा तो आएगा पूरी नहीं सरकार बनाएगा कैबिनेट बनाएगा तो फिर सपत समारों चलते रहेंगे अब कोई देश ऐसे चल सकता है इतना बड़ा देश देश ने तीस सान तक अस्तिरता देखी है मिली जुली सरकारों का दोर देखा है आज दुनिया में भारत के प्रतिक विश्वाफ बड़ा है उसका कारण भारत के 140 करोड लोगों ने एक स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बड़ाई तो कोई भी भरोसा करेगा है यहाँ इस सरकार के पास मेंडेट है मिली जुली सरकार पर कोई भरोसा है नहीं करता है और इतना बड़ा देश ऐसे धोड़ा चल सकता है लेकिन आज देश की राजनिती ऐसी है कि कोई एक पार्टी कितने ही बहुमत से क्यों न जीते उसने रीजनल एस्पिरेशन्स को ओनर करना ही होगा और इस से लिए हमें पूर्ण बहुमत मिला फिर भी हम सरकार एंडिय की बनाते हैं एंडिय के साथियों को लेकर की बनाते हैं क्योंकि एक पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनीति उजवल भविश के लिए देश के लोगों के एस्पिरेशन्स के लिए रीजनल एस्पिरेशन्स को उतना ही रिस्पेक्ट देना चाहिए उतना ही हिस्सा देना चाहिए और ये character NDA ने develop किया है भारती जनता पार्टे ने करके दिखाया है अपने regional aspirations की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे एक सवाल और जिससे पहले क्यों सपर आते हैं opposition की सारी parties, राहूल गांधी, Congress सब ये कहते हैं कि मोदी जी ये जो है match fixing कर रहे हैं इस चुनाओ पर उन्होंने कहा है कि ED, CBI और EVM के बिना आप चुनाओ नहीं जीत सकते हैं क्या कहेंगे आप EVM का जवाब तो देश की Supreme Court दे दिया है और 2014 में इनके पात ED थी, इनके पात CBI थी तो हार क्यों गए गए? मेरे Home Minister तक तो जन्हों में डाल दिया था तो हार को चुक है वो अगर ED, CBI से चुनाओ जीते जाते तो ED, CBI क्या काम तो इतने सालों तो Congress ने किया है वो जीत जाते हैं जी और इतना बड़ा देश एक Municipal का चुनाओ फिक्स ने कर सकते हो भई जरा करके देखो यह संभव होता है क्या दुनिया को मोरग बना लेकिन दूख इस बात का है कि ऐसी बाते करने वालों को आप मीडिया के लोग उनको पूछने के वज़े आपको पूछते हो बोदी जी थोड़ा सा लेकिन इसमें एक बात जोपना सा है मैं मानता हो पिछल जग कई दिनों से इंडी अलाइज के लोग इतने निराश हो चुके इतने निराश हो चुके हैं कि अभी उनको बहाने डूनना बहुत जरूरी बढ़ गया है क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी इसलिए मैं समझता हूँ शायद वो अभी से ये सारे तर्क ढूंड रहे हैं कि पराजय के तर्क क्या होंगे शायद उसी की उनकी इंटरनल एक्सरसाइज है ये मोदी जी दो स्टेट्स अहम है इस चुनाओ में एक है करनाटका और एक है महराश्टा करनाटका जहां पर अभी आपकी हार हुई थी विधान सभा के चुनाओ में और महराश्टा इसलिए क्योंकि वहाँ पर एक अजीब सी खिछड़ी बनी हुई है तीन पाटियां दो पाटियां टूटी है मेरे दो साथी मेरे साथ हैं सबसे पहले शुरुवात करते हैं करनाटका से तो हरी प्रसाइजी जो हमारे वहाँ के एडिटर है वह आप से कुछ सवाल पूछना चाहते है अरे प्रसाइजी स्वागत है आपका करनाटका से लिए नेहा हिरेमत मर्डर केस माला चर्चेक आएदे नेहा खिल्ड इंसाड़ कैंपस भाई पैयाज इवन जीपिन अड़्डा जी रुष्टू हर हाउस आप क्या सुच रहे है यह अभी फोकस शिफ्ट हो रहा है क्या करना रख का चुनाओ का फोकस ऐसे इश्यूस को शिफ्ट हो रहा है देखिए नद्दा जी का कारकम वहाँ चल रहा था और इतनी बड़ी गटना गटी थी और ऐसी चीजों में हमें वो किस दल के थे वो कॉंग्रेश के थे उसकी बेटी की हत्या हो गई तो हमारा क्या यह हमारे समस्कार नहीं है नहीं हमारी सोच है और एक मानविय संबेदना का विश्य है और मैं मानता हूँ कि अच्छा हुआ रगदेख जी ने इतनी चुनाव के आपाधापी में भी उनके स्वांतवाना देने का प्रयास किया है यह पूरी तरह मानविय वहवार है मैं भी है अब मुझे मैं बताता हूँ कि शायद कुन सा चुनाव है मुझे आप देगी है लेकिन रहुल जी कहां कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गरबर हुआ तो मुझे पका चाला कि मैंने तुरुद्न को फोन किया मैंने का भी आपको कुछ दिकत हुई यह क्या हुआ है यह हमारा करता भी बनता है मैं दूरात का मुखिमत देता और दमर मैं मेडम सोनिया जी फिर हमारे एमध पटेल से वो सारे लोग उनका हेली काप्टर एक दिम स क्रेश कर गया मुझे पका चाला मैंने तुरुम फोन किया मैंने कि मैं यहां से आपको एर एंबुमेंट भेजता हूँ तो अमध बने मिजे का अगले है अभी बेलकुल हम लोग सरामत है यह बाठीक है है हली को नुक्सान हुआ है लेकिन हमें को तकलिफ नहीं हुई है एक सब्सकार भी है अब मैं मानता हूँ कि यह राजनेती से परे होते हैं चीजे तो मेरे लिए किसी कभी किसी भी परिबार में आपती आ जाए यह हमारा राजनेती से उपर उड़ करके ही वैवार होना है चाहिजी regarding the guarantee schemes in Karnataka Congress promised five guarantees and they after coming to power they delivered that one, they as per their promise they are delivering that one, now whereas in BJP BJP is more in the last election you lost the only 66 seats you able to win there BJP able to win there. इसका वज़े से थोड़ा सा बीजेप का अंदर भी कुछ लोग नाराज भी है उदर आपका मन में करनाटका में अभी बीजेपी कितना सीड़ जी सकते हैं क्या है नंबर वन करनाटका कि जनता पश्चादाप कर रही है कि हमने इतनी बड़ी गलती कर दी इनको बढ़ा दिया तो जन समर्दन हमारा कम नहीं हुआ है जन समर्दन हमारा बढ़ा है लेकिन इन्होंने इतनी कम समय में हैं सीएम कौन अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए शपत हुआ है सीएम का लेकर सैटल नहीं हुआ है अपने आपको सीएम मानने वाले लोग बहुत है उसमें अब कामों जोस्ता देखिया है छरमरा अर्थिक स्थिति पूरी तरा कंगालियत के स्थिती में है वादे तो बड़े-बड़े करती हैं और फिर टैंग लगा है ऐसा होगा तो यह मिलेगा बैसा होगा तो नहीं मिलागा मतलब आप जन्ता के साथ दोका भी कर रहे हो जब हमने कहा कि भी हम इन हिन लोगों को आईश्मान काड़ देंगे पर लग देंगे फिर इप्ट एन बेट लगा गर गर उसमें बेईमाने नहीं करी चाहिए अभी जब हमने कहा कि हम सत्तर साल से उपर के किसी भी वर्क के व्यक्ति होंगे इनको आईश्मान कार्ड देंगे पर लगतेंगे आपने यह हुम्मत हो नहीं सी है उन्होंने किसानों की जो यह जना थी उरहत कर दी किसान सम्मान नहीं थी कोई कारण नहीं है इस प्रकार से करने आप बता आप कोई सोच सकता है जब बैंगलूरू दुनिया में हमारा बहु बड़ा रोल है दुनिया में जब जाते हैं तो बैंगलूरू कहते ही ऐसा लगता है वो जैसा परिचीत है टैक हब के रूप में जाना जाता था आपने देखते ही देखते इसको टैंकर हब बना दिया और टैंकर में भी माफिया स्वाही चल रही है पानी के लिए लोग तर भी कम करते है यह एक के बाद एक आपने ऐसे नेगेटिव काम किये हैं जिन मुद्धों को लेकर के वोट मांगा उन बुद्धों को आप वोट देनी पर रहे है अजया डेप्तिसी एम वह अपने भाई के लिए वोट मांग रहे हैं और वो खुद सीयम बन सके इसलिए सब खेल रहे हैं, वो CM से हटे इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं, जहां तक भारतिय जनता पार्टी का सवाल है, हम टीम स्पिरिट से काम करने वाले लोग हैं, भले मेरी टीम ने मोदी को आगे किया, लेकर मेरी पूरी टीम काम कर दिये जी, उसी प्रकार से ये दूरत्पा जी हमारे वरिष्टर नेता हैं, लिए काम पूरी टीम कर रही हैं, और टीम महनत करती हैं, लोगों विष्वाफ भी हैं, और हम आगे बढ़ रहे हैं। हैं, लुष्टर वोर्ड से लिए गूर्रावे केम लिए कोड़ टीम को इहां बूलाया था. अजया ठाम मेरी मेरी टीम में उसमें को भुलाया था अता है। बैठ करका मैंने का भाही, पहले हम जल संचय के योजना का। हमाने बनानी चाहिए अब जहां तक स्ट्रेक डिजास्टर रिलीफण का सवाल है हमारी सरकार ने पहले ही जो केंदर का हिस्सा होता है वो उनके यहाँ बैंक के खाते में जमा करके दे दिया हुआ है हमारी इंटर मिनिस्रेल टीम उसने भी प्रभाविक शोत्रों में जो नियम है पद्दद ही हो जो हमने नहीं बनाई कई दसकों से हैं उसके अनुसार वो टीम महां गई है जा करके उसने सर्वे किया है और हर बारचा होता है जैसे मैंने हाँ गुजरात में भूकम पुबा तो मैंने एक मेमरेंडम बेजा बारच सरकार ने एक टीम भेजी उन्होंने सर्वे किया उन्होंने हेजाब के लगाया अब यह सारी प्रोसेट चली आचार सहीं ता गई तो हमने एलेक्शन कमिशन को गानवे है हमने विशह है हम इसको जैसे ही आप पर मिशन देंगे हम देना आप से कुछ महराश्रा के बारे में बात चित करना चाहिए नमस्कार महराश्रा कुट नमस्कार महराश्र में बिज़ेपी को उन-23 सीटों को बचाना है जो आपने 2019 में जीती थी लेकिन इस बार महराश्र में पूरी खिजड़ी बनी हुई है शिवसेना और NCP टूटी है उनके दो पाटनर आपके साथ है जो दो गूठ है आपके साथ है क्या उद्धव ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ या उनके पक्ष में आप कोई एक सिंपतिकी लहर देख रहे हैं दिखें पहले बात तो मैं महाराष्टर के सभी लोगें को मेरा नोश्का और अच्छी बात है कि मैं अलग से महाराष्टर के विश्व बो लेकर करके आप से बात दरा हूँ अब देखिए ये बात सही है कि वहाँ लंबे अर्से से मिली जूली सरकार चलती है बिलास राव देशमुक थे तब से लेकर के आप देखिए ये वन शरत पावार भी जब मुख्यमंत्री बने थे वो भी पुर्णों भ्हमत के साथ अकेले नहीं बन पाए थे दूसरा महाराष्टर का दुरभागे रहा है कि लंबे अर्से से पांच साल तक कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है एक भी वेक्ति पांच साल मुख्यमंत्री पहले वेक्ति थे लंबे अर्से के बाद जो एक पूरा स्कारकार मुख्यमंत्री रहे है और पूरी सरकार बेदाग रही है पूरी सरकार लोगों का भला करने वाली सरकार रही है अब सिंपति हमारे साथ होनी चाहिए है कि जो लोग हमारे साथ चुनाओं लड़े है जो लोगा अगर साथ चुनाओं लड़ करके महाराचा के लोगों से भोट मांगा लेकिन मुख्यमत्री बनने के फुद के व्यक्तिकत महत्वकांख्षा के कारण और उसमें अहंकार भर गया इसके कारण आपने बारसाब ठाकरे के जमाने से बनी बनाई इस जोडी को गुस्षा है बीजेपी के प्रति सिंपत्य है दूसरा शिवस्थाना के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ या एंसीपी के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ है वो साब साब दिखता है कि जब आप अपने परिवार के लोगों को ही पात्विक्ता देते हैं और बाकियों को नहीं देते हैं तो कभी ने कभी तो कठिनाइक प्रता होती है सरद्राव के घर में जो मुसिबत है उनके पारिवारी जगड़ा है बतीजा समाले कि बेटी समाले है यहां भी उनका जगड़ा यही है कि और कोई सक्षम देता उपर आए कि खुद का बेटा भले अभी जैसे यहां एक परिवार में कॉंग्रेस के चल रहा है उस पर तो वो जगड़ा उनका है जी और मैं मानता हूँ हमारा देश इस प्रकार के पारिवारी जगड़ों के परती नफरत करता है तो यह बिलकुल ही आप सिंपती सब्दे लेकर के सिंपती दिलवाने के अगर कोशिश करता है तो मैं समयता हूँ वो भी फेल जाने वाली है लोग नफरत करते हैं लोग ऐसी चीज़ों को स्विकार नहीं कर सकते हैं कि ये तुम्हारे घर के जगड़े तुम गर में निपनों ना महारास को क्यों बरबाद कर रहे हो तो गुशा है दूसरी बात है जहां तक आज सिंधी जी के नेतृत में जो सरकार चल रही है भारती जनता पार्टी का जाधा सीटे होने के मैद मन में त्याग किया है त्याग महाराश्ट की भलाई कि लिए किया है कुछ लोगों को लगता है कि हम सीम बनना चाहते नहीं थे हम बन सक tobacco नहीं बने है महराष्टा की जनताओं को हमने कन्विंस किया है कि हम महराष्टा के लिए जीते हैं हमारे लिए नहीं जीते हैं और इस चुनाओं में ये सिंपती हमारे पक्षम है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमंत्री सफ़ड रहा हुआ मुख्यमंत्री वो आज डेप्यूटी सीम बन करके भी एक प्रकार से खुद के सम्मान को छोड़ करके आज भारती जनताओं प्वारती सिर्फ पर सिर्फ महराष्टा के उजवल भाविश के लिए और मैं मानता हूँ हमारे बेश में बंगाल बरबाद हो गया कौल करता है एक इकनोमिक को टायू करता था लेकि महा इस प्रकार के उठापक्टर के राजनेते ने बरबाद कर दिया बिहार और उत्तरप्रदेश अस्थिर्था के राजनेते ने तभा करके रख दिये थे महराष्टा को इस हालत में जाने नहीं देना चाहिए मुंबई देश के आर्थिक राद्धानी है हमें देश हित में भी महराष्टा में मजबूती के साथ आगे बढ़ना चाहिए और ये बाप हम महराष्टा के जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहे हैं और महराष्टा की जनता बहुत पोजिटिल रिस्पॉंब दे रही है महराष्टा में बीजेपी, शिवसेना और एंसेपी की महायूती बनी है लेकिन इस चुनाओं में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रही है अभी तक टिकट का वितरन भी बहुत जगा पे नहीं हुआ है ये महायूती पर एक बड़ा सवाल नहीं है खड़ा करता मुझे लगता है जो पहले दो वाक्ते बोले न उसके सिवाए बाकी सब जो वतार वो उन लोगों का पॉब्लम है मिल जुल करके सिटे तहे करके चल पड़े है और वैलिन अडवांस कर दिया है सिवसेना, बीजेपी और नसीपी इसको कर लिया है सामने जो नखली पार्टियों का मिलाब मिलाब है हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे हैं बोड भी बढ़ेगा, सीट भी बढ़ेगी सर 2017 में आपही की सरकार ने शरत पवार जी को पद्मो विभूशन दिया था जो देश का सेकेंड हाइस सिविलियन ओनर है लेकिन पिछले मंगल बार को शरत पवार जी ने एक कहे दिया मराठी में पते मराठी तास मना ले कि मोदी जी देशा से नवे पुतीना है आप नए पुतीम बन रहे हैं आप इस कमेंट को कैसे देखते हैं मैं उनका आधर करता हूँ आज भी करता हूँ और मैं मानता हूँ सारवजनिक जीवन में लंबे अर्षा तक जीजिए लोगों ने काम किया हैं हमारे साथ रहे न रहे हमारे विरोध बने वालग पात है इसका मटलब यह हुआ कि जिसके अंदर वो पुतीन को देखते हैं उसकी सरकां से एवोड लेकर के वो गर्व कर रहे हैं यह तो बहुत बड़ा कॉंट्राडिक्शन है हुए लेकिन वो गर्व कर रहे हैं जहां तक मेरी पार्टी की सोच अब देखे हमने भारत रत रत दिया तो किसको दिया पॉनमुखर जी अंदर से माराओ चोधिर चरंसें जी करपूरी ठाकोर और इस देश में किसे ने क्वेस्टन नहीं किया अब इनकों को भारत रत रत दे रहे हैं सब को लगता है यार यह डू था डिजर था किस दल के थे हमारे खिलाब देशारी बाते उन्हों ने बताई वी ऐसे लोग है लेकिन निर्ण उसके अधार पड़ी होता है आप पड़म पुरस्कार देखें मुलायम सिंग जी असम के तरुम गोगई जी पीए सांगमा जी जमीर जी एसम कर्षना जी आप देखें जी सारे लोग हैं दुसरी पारे जोग हैं हमने उनको पड़ दिया हम पड़ देते उनको अपने अपने खेतर में जोक हैं तो मैंने पुरा पड़म पुरस्कार तो मैं मानता हूं कभी अगर आप स्टोरी चलाएं मीडिया के लोग इंटरेस्ट करें, भारत में पद्मपुरसकार को कैसे परिवर्टित किया गया कैसे पद्मपुरसकार सच्चे अर्थ में संवान बना दिया इतना बड़ा काम होने किया है अगर तारीफ होनी चाहिए इस भात की होनी चाहिए कि आप बहुत बड़े सोच वाले लोग हैं कि आप ऐसे ऐसे देने करते हैं एक question नहीं होना चाहिए कि आपने उनको क्यों दिया देने के बाद उन्होंने ऐसा statement ये शर्ती थोड़ा होता है ये पदमे देता हूँ मेरे लिए चूप रहे ना ये को agreement थोड़ा होता है ये give and take formula नहीं है जी मोदी जी थोड़ी सी बात उत्तर प्रदेश की करते हैं सबसे बड़ा प्रदेश है 80 सीटे वहां से आ रही है क्या इस बार आप लोग 2014 का record तोड़ पाएंगे 70 सीट लाएं थी BJP 73 इंडिये इस बार अगर देखें तो अखिलेश और राहूल साथ में चुनाव लड़ रहे हैं और दमखम के साथ जो है पूरे परिवार को उन्होंने वहां से उता रहा है खुद कन्नौच से लड़ रहे हैं अखिलेश जी डिंपल मैंपूरी से लड़ रही है बिरोजाबार आजम गड़ तमाम जगे से उनके परिवार के लोग लड़ रहे हैं हो सकता है कि कहते हैं कि गांधी लोग भी शायद वापर समेठी और राहे बरेली से लड़े तो इस उसमें आप चुनाव को कैसे देखते हैं रहां जी आप जितने गर्व से सब उतरे हैं सब उतरे हैं सब उतरे से चार बार बोल रहे हैं यह यह मजबूरी है क्या है परिवार के लोगों को उतारना पड़ रहा है यह मजबूरी है यह उनका मूल करेक्टर के इसके सिवा उनके बाद को है ही नहीं फैमिली मेंबर्स को यह लड़ना फैमिली मेंबर के लोगों के लड़वाना यही खेल है, आचे यह पहले इखटे नहीं आए यह कहा है वही पहले भी खटे और बार इखटे और आ चुके है लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता को अपना भविश्च क्या है उसकी समझ पूरी है और इसलिए मैंने पार्लामेंट पर कहा था कि आज उत्तर प्रदेश की और देश का हाल ऐसा है कि बड़े बड़े नेता लोगसभा के मैदान से भाग रहे हैं राजसपा का रास्ता खोज रहे हैं और हुआ वैसा ही है बड़े लोग ने चुनाव लट लिए त्यार देगे जी लेकिन हमें जिम्मेबारी के साथ काम चल रहा है सब को साथ ले करके चल रहा है और मुझे पक्का भी स्वास है कि अब शायद कुछ बचेगा नहीं उनका 2014 से बहतर परफॉर्मेंस हो उनका कुछ बचेगा ही नहीं एक सवाल और आप इसका पाट जवाब दे चुके हैं इसलिए मैं उसको संक्षेप में पूछूँँगा opposition congress सब आपके पीछे कहता है कि सरगार जो है EDCBI intelligence agencies का इस्तिमाल कर रही है आपने कहा है कि ED independent है सिर्फ एक सवाल यह है कि ऐसा देखा गया है कि 25 नेता का एक सब एक analysis एक newspaper ने की थी कि 25 नेता जब opposition party से BJP की तरफ आ गए तो उसमें से 23 लोगों के उपर से जो है इस तरह के cases को या तो ठंडे बस्ते में डाल दिया गया या drop कर दिया गया इस बारे में एक एक भी case drop नहीं किया गया है जो अदालत कहें कि वही होगा हम को निर्णे नेगे स्वातंत्रा है दूसरी बात है political leadership के case कितने हैं बई only 3% 97% अच्छे अच्छे बुर्यक्रेट जेल में है आखिर के इन संस्ताय का जन्म क्या हुआ है बई अगर इन संस्ताय का जन्म इसी काम के लिया तो काम नहीं करे गी या और अदावात नतरी बेड़ी है जी किसे को दमाने दे जेरी अदालत तो अदावात देटी होगे नहीं और बस्टाचार के मामले में हम कम सब्सक्राइब इसको लाइट न लेजी सच्पुच में देश में चर्चा होनी चाहिए कि पहला एक जमाना ऐसा था आरोप लगता था न तो भी हल जाते थे आज गुना सिद्ध हो चुका है सजा हो चुकी है फिर भी आप हाथ हुचार कर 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 के फोटो निकल वा रहे हो आप बस्टाचार का महिमा मन मन कर रहे हो इस देश में ये आलोचना का विशय होना स्वेश बस्टाचार को नियू नॉर्मल के रुप में ट्रिट नहीं करना स्वेए वरना इस देश का बहुत दुक्सान होगा जी ये सवाल बीजेपी और अधर्स कमाना नहीं है देश के लिए ठीक नहीं है आप इसके नियू नॉर्मल बना दे और मैं देख रहा हूँ दीरे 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 ऐसा बातान बनाया जा रहा है आँ ठीक है यार वो तो चलता रहता है यह यही तो गरीब आद मीं मर रहा है जी हमने कैसे भी करके इससे देश को मुक्त करना चाहिए रिजॉल्फ होना चाहिए यह कंट्री का वो नहीं हो रहा है जी और मैं तो मानता हूँ देखिए मैं कुछो कोशिश कर रहा हूँ एक सिस्टिम को पॉलिसी डिवन बनाओ टकलनोजी को भर पूल लाओ आज हमने पहले एक प्रदानमंत्री कहते थे एक उर्पे जाता है पंदरा पैसे पहुंचता है आज मैं कहता हूँ एक उर्पे जाता है पूरे सौ पैसे पहुंचते है डारेक बैनेटिवे ट्रांसपर क्यों हो सिस्टिम को सुधार हो भी हमने जैम पोर्टल बनाया करुप्षन को कम करने इस दिशा में बहुत बड़ा कदम है जी दूसरा समाज को भी जगा समाज को भी आदत तालोग भी प्रस्टाचार बुड़ा है किसी भी स्करपर प्रस्टाचार से मुगत रगाची और देश में वो मात्रा बन रहा है पोलिटिकल लोगों को डर नहीं है और मैं मानता उसमें कुछ मात्रा में ये जो सिर्फ हमारा भी रोध है इतले उनका समर्धन कर देना ये शोगा नहीं देता है भई आप पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये आर्टिकल 370 को रद किया CAA को लेके आए मगर opposition leaders इस campaign में सब कह रहे हैं कि अगर वो सरकार बनाएंगे तो इन सब को CAA को repeal कर देंगे महम तब energy खास करके कह रहे हैं CAA को implement नहीं होने देंगी इसको आप कैसे देखते हैं पहली बात है कि जिसको भारत का समभिदान समझा है बिसको भारत के federal structure का पता है किसके पास कौन काम है वो सब पता है वो कभी ऐसी बात बोलेंगे नहीं क्योंकि ये उनके अधिकार खेतर का विशे ही नहीं है अगर मोदी भी राजे का मुख्यमंत्री होता है तो नहीं कर सकता है जो भारत सरकार के विशे हैं बात सरकार करेगी जो राजे सरकार के विशे होते हो राजे सरकार करेगी लेकिन जनता को मुख मनाने की फैशन हो गई है जनता को अंधेरे में राखने इसलिए कुछ भी भी बूलकर रहते है दूसरी बात है मैं चालेंज करता हूँ कॉंग्रेस पार्टिकल प्रेस कान बात करके बता दे कि हम 370 बापिस लाएंगे क्योंकि 370 हैंटने के बात ये लोग समविधान की इतनी बिड़ी बाते करते हैं बाबा साब अमबेडकर के नाम पर हमको इतनी गालिया देते हैं हिंदुस्तान में बाबा साब अमबेडकर का समविधान पूरे देश में लागू नहीं हुआ था जम्मू कश्मीर में 70 साल तक भारत का समविधान नहीं लगा है ये हमने आकर के भारत के समविधान और वहां दली तो पहली बार आरक्षन मिल रहा है आरक्षन मिल रहा है ये सब क्या बाते करते हैं जी और उनकी हम्मत है क्या वो पेस कंफर्स करके बोले कि हम 377 फिर से वापी लाएंगे हम्मत है तो कोई भी दल हम्मत हो तो आजाए मेदान में मुदी जी बंगाल की तरफ चलते है वेस बेंगाल में जो है इस बार चुनाओ काफी जोरों में लड़ाई हो रही है पिछली बार जब आप 2019 में 18 सीट लाए ते 42 में तो लोग चकित रह गए थे लोगों को उमीन नहीं थी कि आप 18 सीट लाएंगे इस बार आपके एक नेता ने कहा है कि 36 सीट आ सकती है राजनाच जी ने मुझसे इंटर्विव में कहा था कि 36 सीट आ सकती है कैसे देख रहे है इस वक्त माहौल को देखिए जहां तक लोगों का चकीत वाला जो आप कह रहे है उनका प्रब्लम है कि मुझे 10 साल हो गए अभी भी मांने को द्यार ने कि देख जिंटा ने मोधी नाम के Кिजी वक्त्रव को प्रजान मुंत्री बनाए तो ऐसे एक जमाथ है जो देख के मेंडर को स्विकार करने को द्यार नहीं है अब हकीकत है भई कि देख की जंता हमको समर्थन दे रही है आपने हिसाब लगाया तो नहीं होगा नहीं होगा तो यह आपकी खलती थी लोग हमारे का लोगों के साथ पर कहा है मैं मालदा में था मैंने जी बहरान था कितना बड़ा चबर जस्वाम माहूल था जी हब जनता जनादन का विश्वास बन रहा है कि देश में एक स्थी मजबूत सरकार है बंगाल में भी उसका परणाव अच्छे मिले और टीमसी के साथन में महलाओं पर जो अत्याचार हो रहे है संदेश खाली की जो घटना है पूरे देश को हिला दिया है जी और उसका गुसा निकलना है निकलना है जनता के बाद तो मताधिकार है उससे अपना गुसा निकालेंगे तो गुसा निकलना है बहुत स्वाभाविक है आपने देखा को नोटों के डेर क्या कभी आपके टीवी वालों इतने सारे नोटों को धेर को पकड़ी देखा था पिछले सालों में आप लगातार पचास करोर के तेर, 300 करोर के देर, 500 करोर के देर, 200 करोर के देर, देश चोग गया है जी, आप कितना इसको दबाने कोशिज करो, लेकिन देश के दिल दिमाग में स्थीर हो चुका है, ये लूट लूटने वाले लोग हैं तो इस बार जीत और बड़ी होगी बिलकुल क्लिंसिप कर रहे हैं उदिशा को कैसे देखते हैं उदिशा में आपने जो है बीजेटी का साथ छोड़ा भारती जनता पार्टी वहां अलग रही है बीजेडी ने मुद्दो के आधार पर के उडिशा के पुरिये अश्विता कातम होरही भही उडिशा के अश्मिता संकाट में है उडिशा लेंग्यज वो खत्रमें आ रहे है और मैन मानता को उडिया के लोग अब ये लंब बे अर्चत की इसको स तो अब उडिशा की सामान ने मानवी के इंदे एस्पिरेशन सही जी और मुझे लगता है कि हमें सेवा का मौका मिलना चाहिए हम उडिशा को कहां से कहां पोँचा कर देंगे उडिसा से बात बिहार की भी करते हैं बिहार में आपने फिर नितिश जी के संग वापस जो है आपका गड़बंदन उनके साथ है उस गड़बंदन के साथ लड़ रहे हैं कैसे देखते हैं पिछली बार 49 सीटें थी आपकी 40 में क्या इसको रिपीट कर पाएंगे पहले एक तो हम चुनाओं एसेम्री का साथ लड़े थे बाद में वो कहीं गए फिर बापीस आए तो हम जो जनता का मेंडेट है उसके अनुसार साथ में है जहां तक जन समर्थन का सवर्थन में बिहार में ही था जो जन समर्थन में देख रहा हैं अन्प्रिसिडर इतनी गर् मेंडान नहीं कुछ नहीं है और लाखों लोग जिस प्रकार से इस बात से जुड़े हुए है बस साथ देख रहा हूं जहें कि बिहार में पहले में एकाद सीट साथ हार जाते थे शायद इस पार एक भी नहीं हारेंगे चालिस में चालिस एक भी नहीं हारेंगे बहुत आप गुजरात में लंबे समय रहे हैं, ये आपका तीसरा चुनाव है सेंटर में, मैंने देखा है कि समय समय पर चुनाव चुनाव से आप पर पर परसनल अटाक अकसर होते जाते हैं, कहीं पर कभी बोला जाता है मोदी को गोली मार दो, कभी बोला जाता है सर फोड़ दो, अ आप पर कुछ आपको कुछ ऐसे शब्द बोले हैं जो कि परस्नल अटेक के तौर पर उनको भी देखा जा सकता है ये ऐसा मोदी के साथ क्यों हो रहा है इसका जवाब तो मेरे पास नहीं है लेकिन ये सवाल मोदी को क्यों पूशना चाहिए ये सवाल इस देश में चर्चा का होना चाहिए कि सारवजन एक जीवन में आखिर मोदी का गुना क्या है वो पी एम बना वो ही गुना है ना मतलब आप जो भी गाली देते प्रदान मंत्र को देए अब प्रदान मंत्र को इस प्रकार से सर फोड़ देंगे ये कभी मेरी मान को गाली देना कभी और मैं हरान है कि लिए भारत के राश्पति पर भी किस परकार का कटा Emil किया गया ता शरमा अहले हिस परकार की भषार करों किया था है मैं हमसा मानता हूँ जी मदाता ही मेरा परिवार है धेशी मेरा परिवार है और मैं सकारत वर एक उस से जा रहा हूँ लेकिन जो ऐसा कर रहा है उस पर तो मैं आप लोगों पर छोड़ता उओ देशवासि Oliver चोड़ता हूँ कि इन लोगों की तरह कैसे देखना सब्सक्राइब कि अगर एक सवाल मैं यह समझना चाहूं कि यह जो तीसरा टर्म होगा आपका वो पहले दूसरे से अलग कैसे होगा पहले अलग कैसे होगा तुम्हें सामान ने मानुवी की जो जरूरत थी उनको में अड़र्स करना चाहता था मैंने उस देशा में काम किया और उस समय देश के इंदर एक निराश्या का वातारून था सरकार के प्रतिन नफ्रत का माता मुझे निकम भी मुझे विस्वात बरना था मैं उस पर काम किया मजबुतिला था तो दूसरा कारकर था वो मैंने कुछ परनाम दिखा है लोगों को व विस्वात भर दिया और हम आगे बढ़ सकते हैं हम दुनिया के अंदर एक कांफिरेंस लिवा आया है देश में वो कांफिरेंस एक बहुत बड़ी तागत है अब आगे जो मेरा कारकार है मुझे जो अतासा मैं से विस्वास में परिवर्तित हुआ आकांच्छा में परिवर परिवर्तित हुआ अब मुझे देश को तीसरी आर्थिक महाशक्ति बना रहा है लिकिए जो मैं ग्यारा से पांच पर लाया उसी की कंटिनुटी है जी जी इमें पांच बोर बिनेका मावर तीन वाला अच्छा ऐसा नहीं हो सकता जी तो पहले मनमान सिंग की जमये पर ग्य अब जैसे बिजली है हमने बिजली पहुंचाने का बड़ा भ्यान चला है बिजली पहुंचा दी है अब मेरा लक्ष है पीम सिर्व की गर्व योजना और जीरो बिजली बिल और मैं हर घर पर सोलार सिस्टेम लगे और मैं सिरफ बिजली का बिल जीरो चाहता हूँ इतना है अतिरिक्त बिजली जो हो वो बेचे कमाई करें तीसरा जमाना इलेक्टिक वेहिकल का आएगा मुझे आप में निर्वर होना है एनर्जी के सेक्टर में और इसलिए मैं चाहूंगा जो इसके पास भी स्कूटी हो मोटर हो जो भी हो उसका चार्जिंग अपने घर में हो जाए और सोलार से हो जाए मतलब आज उसका जो ट्रांसपोर्टिशन का महिने का हजार दो हजार रुप्या खर्चा आता है वो भी जीरो हो जाए ये त्रीवीद बेनिफिट नागरी को और देश को परियावन का मेनिफिट देश को आज पैट्रोलियम इंपर्ट करना का जो अरबो अरबो डॉलर जा रहे है बार वो बंद हो जाएगा तो मल्टीपल बेनिफिट वाला योजना अब जैसे स्टार्ट अफ मैनुफेक्ट्ट्रियर अब बनाना है मुझे इनोवेशन हब बनाना है याने मैं एक बिलकुल नए अरिया पर देश को लेए जाना चाहता हूँ और बड़े कॉन्फिटेंस का और वीजन मेरा क्लियर है मुझे कोई दुवीजानी मेरे पास पताया है नेक्स हंडेट इज जो है चार्ज उनके बाद हंडेट इज में मुझे क्या काम करना है अभी से मेरा पास क्लियर है पांच साल में क्या करना क्लियर है 2047 में विक्सित भारत बने क्लियर है इसलिए मैं कहता हूँ 24 by 7 for 2047 ये मेरा मिजाज आए इस पर अलग से एक चर्चा करनी पड़ेगी आपका हमारे ग्रूप में साथ आज विलास मुझ से सुबह एक सवाल पूछ रहे तो मैंने का आप मोदी जी से खुजी पूछना डायरेक्ट आपने आपकी पूरी यात्रा में बहुत सारे कठीनाय का सामना किया है ऐसी हालत में भी आप टफ डिसिजिन लेते हैं एक कैसा कर पाते हैं देखिए मैं टफ डिसिजिन पगे नहीं लेता हूं जिए मैं सही डिसिजिन लेता हूं कोई टफ डिसिजिन होता है सही होते हैं किसे तो टफ लगे, येजी को ना लगे, आसा हो सकता है, लेकिन फिर भी मैं सोचता हूँ कि ये सब कैसे होता है, जैसा आचरेज आपको होता है, मुझे भी होता है, कि मोधी ये कैसे करता है, फिर मैं सोचता हूँ, नहीं नहीं, साइद करमात मैं नहीं, मुझे इस काम के लि मैं करता रहता हूं यह कोई परमात्मा की देन है परमात्मा नहीं मुझसे कुछ काम लेना तय किया है किसी परपर्च के लिए परमात्मा ने मुझे भेजा है और इसलिए मैं यह जो बाकी तुफान चल रहा है उससे बहुत परे रहता हूं लेकिन इस तुफान में शांत कैसे तुम उन चीजों में मतुल्ये तुझे कोई बड़ा काम करना है, तुम अपने काम में लगे रहो, तो परमात्मा का मेरदेश है, परमात्मा की इच्छा है, परमात्मा की युजना है, और शायद यह उसका मैं एक नमीत हैं, कुछ हैं। इसी सो जुड़ा सवाल था कि आपको हम लोग देखते हैं को आपका शेडियूल मिलता है आप इतना ट्रवल कर रहे हैं दिन में पांच चार छे रहली वो भी कोई इस प्रदेश में तो कोई दूर दूसरे प्रदेश में तो इस सब में आप फिट कैसे रहते हैं कौन सी ऐसी है जो आपको ये द्रद संकल्ब दे रहे हैं आगे बढ़ने का पहली बात तो मैंने कहां नहीं कर रहा हूँ जी ये इश्वर ने तै किया हुआ है इस वर ने मुझे सायद इसी काम के लिए बेजा है क्योंकि मैं जिस परिवार में पहना हुआ हूँ जी मेरी माने कुछ परिने दो इश्वर हैं एक जिसको हम देख नहीं पाते हैं और दूसरे वो जो जनता जनादन है मैं जनता जनादन को भी इस्वर का ही रूप मानता हूँ और दूसरा परमात्मा के प्रति मेरी अपार्स रद्धा है शायद परमात्मा ने मुझे इस काम के लिए बेजा है जन्ता जन्रावद्र ने आश्रवाद दिया है शक्ति जहां कर मैं काम क्यों कर पाता हूँ मैं मेरे लिए जीता नहीं हूँ मैं मेरे लिए जन्मा हूँ मेरे मिन में हमेशा रहता है कि मुझे जीतना समय मिला है इसका पल पल मैं देश के कामा हूँ जहां तक मैं दोरता है थुन रहा है अगर क करन haar चाहिए जितना जनादन के दर्षन करना का चाहिए लोक कंत्र का उत्रच से जिसम्माद होना चाहिए चीतना जदा तो मैं इसको एक बैसे हम घर में कोई बड़ी पूजा करते हैं कैसे इन्वाल होते हैं, मेरे लिए पूजा का समय है, मेरे 140 करोड देखता हूँ, उनकी मैं पूजा कर रहा हूँ, उस भाफ से मैं चलका हूँ, लगा रहता हूँ उनमें, खब जाता हूँ, ठकता नहीं हूँ, भगवान को देख के आता हूँ. मोधी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने अपने समय इतना समय निकाला, आपके नारे की तरह इस बार हमारा भी एक नारा है, अगली बार अगली बार सिर्फ न्यूज 18 पर आठ पार, बहुत बहुत धन्यवाद आपने अमनों को समय दिया, चलिए, बहुत बहुत सब्सक्राइन माधे नवस्कार सब्सक्राइन मावाश्टाथ लिए जिला